नमस्कार साथियों, तो आज है 29 अगस्त 2024। बाजार में आज काफ़ी बढ़िया रैली देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 फिर से अपना ऑल टाइम हाई को टच करते हुए क्लोजिंग दिया। पहली बार 25,100 के ऊपर जाके पच्चीस हज़ार इक्यावन पॉइंट पे लगभग 0.40% तेजी के साथ। और इस बारे में कल रात की साढ़े दस की वीडियो में हम लोग काफ़ी चर्चा भी किए थे। क्या कहा था ज़रा याद करके देखिए कि आज कहाँ पे ओपन होता है उसके ऊपर डिसाइड होगा कि ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस कहाँ है और नीचे की तरफ सपोर्ट कहाँ पे है। जैसे कि मैं आपको कल भी कहा था कि देखिए 25,000 के अगर ऊपर ओपन हुआ तो उस केस में जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनेगा ऊपर की तरफ 25,100। तो आज पूरा पूरा फर्स्ट हाफ आपने क्या देखा, ध्यान से देखिए कि ओपन हुआ था 25,000 के सबसे पहली बात ऊपर, उसके बाद देखिए सीधा सीधा 25,100 पे बार बार रेजिस्टेंस मिला, रिजेक्ट हुआ। सेकेंड हाफ होते होते एकदम से ब्रेकआउट दिया। उसके बाद देखिए बीच में थोड़ा सा करेक्शन भी हुआ था। उस टाइम पे मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल था बिकॉज आपके reliance इंडस्ट्री की एजीएम चल रहा था, तो उसके ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड हो रहा था। और अंत में क्लोजिंग दिया आज बहुत ही क्रूशियल लेवल 25,100 के ऊपर जाके। मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आज का क्लोजिंग पहली बार 25,100 के ऊपर हुआ, ठीक है। तो जिस वजह से आपको मैं बार बार कहता हूँ कि देखिए रात की जो साढ़े दस की वीडियो आता है आज भी आ जाएगा, उसको मिस मत करना, क्योंकि मैं आपको फुल स्ट्रैटेजी बता देता हूँ कि अगर यहाँ पे ओपन हुआ यहाँ तक जा सकता है, अगर यहाँ पे ओपन हुआ यहाँ तक गिर सकता है, ठीक है। तो आज रात पे भी आ जाएगा लगभग वही साढ़े दस की वीडियो दस चालीस के आसपास। एनीवे, सबसे important sector bank Nifty. Bank Nifty आज एकदम फ्लैट था, मतलब बैंक निफ्टी भी थोड़ा बहुत वॉलेटाइल जरूर था, बट क्लोजिंग के समय कोई बहुत बड़ा तेजी ना गिरावट हमें देखने को मिला। तो भागा कौन? जी हाँ दोस्तों, और भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं जहाँ पे काफ़ी अच्छा मूवमेंट हुआ, जैसे कि एफएमसीजी सेक्टर बहुत दिनों बाद आज 0.72% ऊपर आके क्लोजिंग दिया। आईटी सेक्टर में भी एक डिसेंट टाइप का तेजी था 0.47% के आसपास, बट बीच में हमने देखा था आईटी सेक्टर में भी थोड़ा सा फॉल कर गया था वही दो ढाई बजे के आसपास, ठीक है, जब मार्केट भी फॉल किया था उस टाइम पे, मार्केट का भी वॉलेटाइल तो उस टाइम पे। ऑटो सेक्टर में भी आज आधा परसेंट ज़्यादा मूवमेंट हुआ। इसको छोड़ के देखिए फार्मा सेक्टर में काफ़ी गिरावट हुआ और मेटल सेक्टर या आपकी ओ टू सी सेक्टर मतलब ऑयल एंड गैस सेगमेंट पे भी एक अच्छा मूवमेंट हुआ बिकॉज reliance इंडस्ट्री की शेयर आज तकरीबन डेढ़ परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया। अच्छा, आज बहुत सारे सरकारी कंपनी की शेयर में भी काफ़ी गिरावट भी हुआ, काफ़ी तेज़ी भी हुआ, और जिसके चलते आप लोगों ने देखा होगा मार्केट में भले ही तेज़ी है बट पोर्टफोलियो में दोस्तों गिरावट, इसके पीछे मेन रीज़न यही है, बहुत सारे सरकारी कंपनी यानी पीएसयू सेक्टर की शेयर्स में आज भी लास्ट कुछ दिनों की तरह ड्रॉप देखने को मिला, ठीक है। अच्छा, reliance इंडस्ट्री के ऊपर हम थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे, बोनस के बारे में, आ, कितने रेशियो में बोनस दिया, कब अप्रूवल होगा, इवन आज की डेट में जो सारे डिस्कशन हुआ एनुअल जनरल मीटिंग पे, बट उसके पहले कुछ और इंपॉर्टेंट पार्ट है मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूँ। जैसे कि देखिए आज की डेट पे एक और इंपॉर्टेंट कंपनी जिसके ऊपर मैं आपको कल कहा था, नजर रखिए, इरेडा। दोस्तों आज इरेडा की जो फंडिंग के ऊपर मतलब सॉरी फंड रेजिंग के ऊपर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग होने वाला था, उसका आउटकम आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद आउट हुआ, ठीक है। तो इस, इसके ऊपर मतलब इस टॉपिक के ऊपर नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे, इस वीडियो में नहीं, वो वीडियो देखना मत भूलना। तकरीबन वही सात बजे के आसपास आपको मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर। मैं आपको लिख के देता हूँ, शाम को सात बजे, शाम को सात बजे के आसपास इस चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगा, ठीक है। ओके, कल रात में हमने देखा था यूएस मार्केट काफ़ी हद तक नेगेटिव था, चाहे डॉ जोन्स की बात करें और नैस्डैक तो आप देख ही सकते हो एक परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया था। बट आज सुबह में दोस्तों जो सिनेरियो था वो काफ़ी बदल चुका था। मैं आपको थोड़ा रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, पहले आप देख लीजिए। अभी देखिए यूएस में जो लोकल टाइम छः बज के चौंतीस मिनट पर डॉ जोन्स की फ्यूचर काफ़ी तगड़ा चल रहा है zero point six zero percent positive में। नैस्डैक की फ्यूचर की बात करें, एक मिनट रुक जाइए, नैस्डैक की फ्यूचर चल रहा है आपके 0.14% पॉजिटिव में एट द सेम टाइम। तो मतलब यूएस की जो फ्यूचर है वो काफ़ी पॉजिटिव चल रहा है। तो देखिए आज यूएस का एक बहुत इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल डेटा जिसे हम बोलते हैं यूएस की जीडीपी डेटा की सेकेंड प्रेडिक्शन, वो दोस्तों शाम के वक्त आउट होगा। और इसका अपडेट मैं आपको आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आता है ना, जिसमें हम नेक्स्ट डे मार्केट प्रेडिक्शन, पूरे दिन की जितने भी important latest update economical data out होता है पूरे दिन की, वो हम कवर करेंगे उस वीडियो में, ठीक है। तो देखना मत भूलना। आप सभी को एक ही छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके रख दीजिए। ओके, तो देखिए ये तो खैर हो गया आपका मार्केट के बारे में। मार्केट होपफुली आपको समझ आ चुका है। आज बेसिकली reliance इंडस्ट्री के एजीएम था और जिस कारण हमने देखा कि शेयर में भी काफ़ी अच्छा मूवमेंट हुआ था। तो आज भले ही बैंक निफ्टी में कोई बहुत बड़ा मूवमेंट ना हो, but F M C sector, I T stocks and Reliance industry की शेयर में क्योंकि मूवमेंट हुआ था, एक अच्छा खासा गेनिंग आज हमें निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिला। अच्छा, सबसे पहले चलिए मैं आपको थोड़ा सा अपडेट देना चाहता हूँ बोनस से रिलेटेड, जो कि most important and most search यहाँ पे देखने को मिला। तो reliance इंडस्ट्री में फाइनली दोस्तों बहुत सालों बाद one is to one ratio में बोनस देने की फैसला लिया। जैसे कि इस वीडियो की थंबनेल पे मैं मेंशन किया कि आपको फ्री में शेयर मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, अब देखिए ये कब होगा, फिफ्थ सितंबर। क्या मतलब इसका, देखिए आज मुकेश अंबानी जी एजीएम में एनुअल जनरल मीटिंग में इशू तो घोषित कर दिया कि one is to one ratio में fifth September actually board of director द्वारा अप्रूवल दिया जाएगा। मतलब यहाँ पे देखिए बस फॉर्मेलिटी बाकी है, सीधी सी भाषा में फॉर्मेलिटी बाकी है, मतलब घोषणा करना हो गया, one is to one ratio में बोनस कंपनी दे रहा है, उसका बस फॉर्मेलिटी बाकी है, ठीक है। और यहाँ पे 99.99% चांस है कि फिफ्थ सितंबर अप्रूवल मिल जाएगा, क्योंकि मुकेश अंबानी जी ऑलरेडी इसको घोषित कर दिया, ठीक है, फॉर्मेलिटीज बाकी है। तो फिफ्थ सितंबर ऑब्वियसली मैं आपको शेयर कर दूंगा जब भी कंपनी के द्वारा अपडेट आ जाएगा, क्या इसका रिकॉर्ड डेट है, क्या इसका एक्स डेट है, सब कुछ आपको मिल जाएगा। अच्छा, one is to one ratio में बोनस का क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि सपोज कोई भी शेयर होल्डर के पास एक क्वांटिटी की शेयर है reliance इंडस्ट्री का, तो उसके साथ आपको एक और बोनस दिया जाएगा। तो मतलब सीधी सी भाषा में आपके पास पहले जितना था वो दुगना हो जाएगा नंबर ऑफ क्वांटिटी। मतलब आप अगर आपके पास सपोज reliance की शेयर दस क्वांटिटी था वो बढ़ के बीस हो जाएगा, पाँच था तो वो बढ़ के दस हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट कि देखिए आज एजीएम में कौन-कौन सी टॉपिक के ऊपर क्या-क्या डिसीजन लिया, क्या-क्या घोषणा हुआ। मैं आपको फुल पॉइंट बाय पॉइंट दिखाता हूँ दोस्तों, आप ध्यान से सुनना क्योंकि वीडियो यहाँ से थोड़ा सा लेंथी हो सकता है क्योंकि बहुत सारे पॉइंट हम कवर करेंगे, बट आपके लिए अच्छा है, बस देख लेना, ठीक है। क्योंकि reliance इंडस्ट्री के आपको मालूम होगा बहुत सारे व्यापार है, बहुत सारे बिजनेस है। तो सबसे पहले हम कवर करेंगे digital service. Digital service business ने देखिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट डेटा भी आउट किया, जैसे कि Jio now world largest mobile data company with a 490 million user on average consuming over 30 GB of data monthly. जी हाँ दोस्तों, ये आज अनाउंसमेंट किया। उसके बाद देखिए दूसरे पोजीशन पे, मतलब सेकंड पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया, last year Reliance filed over fi-, uh, 2555 patent, patent file किया 2555, mainly in bio energy, uh, innovation, solar and other green energy sources and high value chemical. अच्छा, तीसरे पॉइंट पे मेंशन किया Jio's network carries nearly 8% of global mobile tariff, very good. उसके बाद देखिए चौथे पॉइंट पे मेंशन किया Jio a true deep tech in innovator with a fully home ground 5G, uh, stack at core develop by Jio in, uh, engineer. अच्छा, पांचवा पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया build AI native digital infrastructure for all Reliance business. Okay, बहुत अच्छी बात है ताकि और ज़्यादा व्यापार फास्ट होगा। Aim to bring the benefit of AI. अब देखिए कंपनी यहाँ पे बार बार इस बार ना मैं भी यहाँ पे थोड़ा बहुत देख रहा था, ठीक है, कि एआई को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया है मुकेश अंबानी जी अपने हर एक स्पीच में, चाहे, अ, व्यापार बढ़ाने की केस में हो, चाहे अपने ऐप्स या टेक्नोलॉजी बेस्ड ड्रिवन अगर हम बात करें, या कस्टमर्स को प्रोवाइड करना हो, एआई को इस बार बहुत बार जोर दिया मैंने, मत-, मतलब यहाँ पे आप लोगों ने भी I think देखा होगा बार बार एआई का नाम उठ रहा था उनके मुंह से। ओके, उसके बाद देखिए अगेन एआई के ऊपर यहाँ पे मेंशन किया Jio is developing a comprehensive suite of tool across AI called Jio Brain. ठीक है, यहाँ पे जियो बहुत जल्दी जियो ब्रेन लॉन्च करेगा जो कि एक एआई है, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा। और भी बहुत सारा एआई की जो ऐप्स है आपको मिल जाएगा, खास करके एप्पल यूजर को तो बहुत सारा यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या मेंशन किया, laying in the ground work for the national AI infrastructure. Again देखिए AI and established gigawatt scale AI ready data centre in Jamnagar पे, ठीक है, ये डेटा सेंटर, अ, बहुत जल्दी खुलेगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट पे भी हाईलाइट किया four sector that will benefit the most AI, agriculture, education, health care and small business. तो ये जो एआई लॉन्च करेगा जियो की द्वारा, इसमें कौन-कौन सी सेक्टर को सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, मेंशन कर दिया agriculture, education, health care and small businesses, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट में मेंशन किया Reliance AI model and service will be hosted within India border and, uh, comply fully with, uh, Indian data and privacy regulation. अच्छा, उसके बाद देखिए मेंशन किया Reliance AI model need a, uh, delivery model where every user can access data and AI service from anywhere. ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोस्तों, ना केवल कंपनी अपने व्यापार बढ़ाने के लिए बल्कि उसके साथ साथ ताकि कस्टमर भी इसको यूज़ कर सके, उसको भी यहाँ पे काफ़ी नज़र पे रखा गया है, ठीक है। उसके बाद देखिए सेम चीज़ यहाँ पे मेंशन किया, जियो यूज़र गेट, जियो को कितने मिलेगा ये देखिए, मतलब जो आप अगर एक जियो यूज़र है आपको भी यहाँ पे कुछ, अ, मिलेगा, जैसे कि 100 gigawatt of free cloud storage to store and access photo video documents all other digital content. जैसे कि आज की डेट पे गूगल करता है, आप लोगों ने गूगल ड्राइव तो यूज़ किया होगा, वहाँ पे एक सर्टेन डेटा आपको मिलता है जिसके थ्रू आपके फ़ोन पे जो सारे फोटोज़ वीडियोज़ डॉक्यूमेंट्स हैं वहाँ पे आप सेव करके रख सकते हो। और सेम चीज़ दोस्तों इस बार reliance जियो ने करने जा रहा है। तो मतलब देखिए मेरे हिसाब से ना मुकेश अंबानी जी इस बार गूगल को टक्कर देने की कोशिश कर रहा है, और ये कोई छोटे मोटे बात नहीं है, आप मेरे बात को आज नहीं समझ पाएंगे, आज से 4-5 साल आपको अच्छे से समझ आ जाएगा मुकेश अंबानी यहाँ पे, क्योंकि थोड़ा थोड़ा हिंट मिल रहा है ना। ये जो यहाँ पे इस पॉइंट को मैंने हाईलाइट करके बताया, ये पॉइंट का बेसिकली वही है गूगल ड्राइव को, और मतलब यहाँ पे ऑप्शनल बोल सकते हो गूगल ड्राइव के सेम टू सेम कुछ यहाँ पे जियो ए आई क्लाउड नाम करके दोस्तों लॉन्च करने जा रहे हैं, जो कि दिवाली के दिन लॉन्च होगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा नज़र रखना, गूगल के साथ इस बार टक्कर होगा जियो का, मतलब पूरा इंटरनेशनल टक्कर। अच्छा उसके बाद लॉन्च जियो टी वी एस 100% को, ये उतना खास नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हो और भी कुछ छोटे मोटे। अच्छा एबिटा के ऊपर यहाँ पे मेंशन किया कि नेक्स्ट 3-4 इयर्स, ओके, जियो होम ग्राउंड प्रेजेंट। अच्छा अच्छा reliance रिटेल पे हम आ जाएंगे, इस बार डिजिटल कंप्लीट हो चुका है reliance रिटेल में। Among the top 5 global retailers in term of number stores, among the top 10 in terms of market capitalization, Reliance पहुंच चुका है दुनिया की टॉप 10 कैपिटलाइजेशन मार्केट कैपिटलाइजेशन बेस करके, और, अ, जो नंबर ऑफ स्टोर्स के ऊपर बेस करके टॉप 5 में। अच्छा दूसरे पॉइंट मेंशन किया among the top 20 retailers in term of number employees and among the top 30 retailers of the, अच्छा कंपनी मतलब क्या क्या अचीव किया उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे जानकारी दिया। Built 19,000 store with nearly 80 million square feet across, uh, 7,000 cities and 4, अच्छा ये सारे जो अचीवमेंट हुआ है वो उसके ऊपर मेंशन किया, व्या-, व्यापार के बारे में कुछ खास नहीं। अच्छा उसके बाद एक exploration and production, Reliance oil now contribute nearly 30% of India's domestic gas production, बहुत बढ़िया। Jio BP has become India's leading fast and reliable charging company with over 4,800 charge point across India, बहुत शानदार। Oh, इस बार very important O two C business, O two C business achieve revenue rupees, यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी यहाँ पे व्यापारिक मामले में मेंशन किया। तो बेसिकली इस बार जो उम्मीद था कि क्या स्टेक सेल करेगा अपने ओ टू सी बिजनेस के ऊपर, उसके ऊपर कोई भी कंपनी कुछ भी घोषित नहीं किया। अच्छा इस बार देखिए न्यू एनर्जी मतलब रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर भी कुछ यहाँ पे हाईलाइट किया, जिसकी initiated a pilot 1000 acre of, uh, arid wasteland to establish a first of kind integrated CVC plant. Okay, Reliance on solar. अच्छा इस बार पीवी मॉडल भी यहाँ पे लॉन्च कर रहे हैं इस साल के अंत में। पीवी मॉडल मतलब आपकी फोटोवोल्टिक मॉडल, ठीक है, ये लॉन्च होगा, बहुत अच्छी बात है। जामनगर पे बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, अ, गीगावाट जामनगर पे ये सारी चीज़ होगा। चलो ठीक है, व्यापारिक मामले में कुछ मेंशन यहाँ पे उतना खास नहीं किया।
वैल्यू क्रिएटिंग रोड मैप, अच्छा अब reliance का क्या रोड मैप है आप थोड़ा सा फटाफट देख लीजिए। Our value creating strategy rest in the foundation of our track record, okay, तो यहाँ पे कुछ खास मेंशन नहीं किया, एबिटा वगैरह जो भी है, मतलब जो हो चुका है उसके बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पे हाईलाइट कर दिया कि कंपनी की वैल्यूएशन अभी सौ बिलियन डॉलर यहाँ पे क्रॉस कर चुका है, ठीक है, उसके बारे में मेंशन है। तो ये बेसिकली देखिए मुद्दे की बात है कि कंपनी के द्वारा जो भी हाईलाइट था मैं आपको शेयर कर दिया। अब देखिए कंपनी अच्छी कंपनी, बड़े कंपनी है, बट हाँ इस बार देखिए जो बहुत सारे एक्सपेक्टेशन था कि सर, अ, जियो की आईपीओ कब लॉन्च होगा या reliance रिटेल की आईपीओ कब लॉन्च होगा, उस बारे में कोई भी हाईलाइट इस बार नहीं दिया, ठीक है। तो मतलब आप समझ सकते हो कि नेक्स्ट एक साल में जियो का आईपीओ या जियो मतलब जो डिजिटल प्लेटफॉर्म की मैं बात कर रहा हूँ, जियो फाइनेंस नहीं, और रिटेल की जो आईपीओ उससे ऊपर ना आने का ही सबसे ज़्यादा चांस है। बाकी दोस्तों देखिए मार्केट के ऊपर तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा रात साढ़े दस बजे पे। नेक्स्ट वीडियो इरेडो के ऊपर आएगा, इसकी जो आज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग आउट हुआ और बीच में और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक और वीडियो आएगा, देखना मत भूलना। और कोई डाउट्स है इससे रिलेटेड प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।